ओम शांति। साधारण मनुष्यों को ब्राह्मण बनाकर नई दुनिया में ले जाने की तैयारी कराने के लिए शिव बाबा गीता ज्ञानदाता हमें इस समय गीता का ज्ञान दे रहे हैं, जिसे धारण कर हम ब्राह्मण आत्माएं सतयुग में ऊंच पद की प्राप्ति करते हैं। आइए रिवाइज करते हैं आज 14 सितंबर 2021 के महावाक्यों को। कौन सी स्मृति पुरानी दुनिया से सहज ही किनारा करा देती है? हम कल्प कल्प बाप से बेहद का वर्षा लेते हैं। अभी फिर से हमने वर्षा लेने के लिए शिव बाबा की गोद ली है। बाबा ने हमें अडॉप्ट किया है। हम सच्चे सच्चे ब्राह्मण बने हैं। शिव बाबा हमें गीता सुना रहे हैं। हम बच्चे कौन सी बातें जानते हैं? शिव बाबा हमको सुख धाम का मालिक फिर से बना रहे हैं। हम कल्प कल्प सुख शांति का वर्षा लेते हैं। हम सुख धाम के देवता थे, सतो प्रधान थे। विनाश होना है, एटॉमिक बॉम्ब्स भी बने हुए हैं। हम रावण पर विजय पाकर नई सृष्टि पर राज्य करेंगे। हम इस पढ़ाई से डबल सिरताज बनेंगे। हम बाबा से डबल सिरताज महाराजा महारानी बनने के लिए आए हैं। श्री का टाइटल किसे देंगे? हम अभी श्रीमत पर श्रेष्ठाचारी सतयुगी स्वराज्य पा रहे हैं। श्रेष्ठ ते श्रेष्ठ सतयुग स्थापन करने वाला शिव बाबा हमको श्रेष्ठ देवता विश्व का मालिक बनाते हैं। श्री श्री शिव बाबा हमको श्री बनाते हैं। श्री श्री सिर्फ एक को ही कहा जाता है। देवताओं को श्री कहा जाता है क्योंकि वह पुनर्जन्म में आते हैं। वास्तव में श्री विकारी राजाओं को नहीं कह सकते। डबल सिरताज कब होते हैं और कब नहीं? हम इस पढ़ाई से डबल सिरताज बनते हैं। हम ही डबल सिरताज थे, अभी सिंगल ताज भी नहीं है। यहाँ लाइट का ताज किसी को लगा नहीं सकते क्योंकि पतित हैं। चित्रों में जहाँ हम तपस्या में बैठे हैं वहाँ लाइट का ताज नहीं देना चाहिए। हमको डबल सिरताज भविष्य में बनना है। हम बाबा से डबल सिरताज महाराजा महारानी बनने के लिए आए हैं। शिव बाबा हमारे माता पिता बनकर हमारी पालना तो करते ही हैं, साथ साथ हमारे अंदर जो कमी कमजोरियां हैं, कड़े संस्कार हैं, उन्हें निकालने के लिए कड़ी शिक्षाएं भी देते हैं। तो आइए आज देखते हैं बाबा ने ऐसी कौन सी शिक्षाएं दी जिसको हम धारण कर श्रेष्ठ बन नई दुनिया में जा सकेंगे।
कोई तो सारा दिन में शिव बाबा को याद भी नहीं करते, शिव बाबा के मददगार नहीं बनते हैं। अगर सर्विस नहीं करते तो गोया वह कपूत बच्चे हैं। विकारी संबंध तो भ्रष्टाचारी है, उनको छोड़ते जाओ, उनसे संग नहीं रखो। कोई घंटा भी मुश्किल याद में रहता होगा, आठ घंटा तो अंत में पहुंचना है। जो अच्छी रीति याद नहीं करते हैं तो जन्म जन्मांतर का बोझा जो है वह बार बार जन्म देकर साक्षात्कार कराए फिर सजा देते हैं। बाबा की सर्विस में जो विघ्न डालते हैं वह सजाओं के लायक हैं, जिसका राइट हैंड धर्मराज है। अपने साथ प्रतिज्ञा करो, क्योंकि बाप की याद से ही तुम पावन बनेंगे, नहीं तो नहीं। बाप प्रतिज्ञा कराते हैं, करो ना करो तुम्हारी मर्जी। बहुत हैं जो प्रतिज्ञा करते हैं फिर भी बुरे काम करते रहते हैं। आज के मुरली के अनुसार शिव बाबा की महिमा इस प्रकार है। पतित पावन, लिबरेटर, गाइड, सुख का सागर, रहम दिल, दुख हर्ता सुख करता, सर्वशक्तिवान। कंट्रास्ट की बातें। सतो प्रधान सुखी होते हैं, तमो प्रधान दुखी होते हैं। देवताओं का सतोगुणी स्वभाव है, यहाँ मनुष्यों का कलयुगी स्वभाव है। हम डबल सिरताज थे, अभी सिंगल ताज भी नहीं है। प्रिंस प्रिंसेस के कॉलेज में प्रिंस प्रिंसेस पढ़ते हैं। यह है प्रिंस प्रिंसेस बनने की गॉडली यूनिवर्सिटी। उन्हों की एडॉप्शन है काम कटारी चलाने की, ईश्वरीय एडॉप्शन है आत्माओं को अपना बनाने की। हम बच्चों को किन बातों की धारणा करनी है? बाप समान रहम दिल, दुख हरता सुख करता बनना है। संग दोष से अपनी बहुत बहुत संभाल करनी है। एक बाप को ही फॉलो करना है। बहुतों के कल्याण की सर्विस करनी है। कभी अहंकार में आकर मियाँ मिट्ठू नहीं बनना है। ये थी आज के मुरली की विशेष बातें। बाबा ने हमें ये थी आज की मुरली की विशेष बातें। बाबा ने हमको दैवी गुणों पर अटेंशन देना सिखाया, जिसमें एक मुख्य बात है संग दोष से अपनी संभाल करना। हमें सतयुगी दुनिया में जाना है तो अभी संगम पर अपने संग की हम बहुत बहुत संभाल कर चलें। कमेंट बॉक्स में लिखकर अवश्य बताइएगा आज की मुरली से आपको कौन सी बात अच्छी लगी जो आप धारण करेंगे। ओम शांति।